नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल संस्कृत सरस्वती पर। मैं रामकुमार शास्त्री आप सभी संस्कृत प्रेमी अनुरागियों का हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूं। प्यारे साथियों, हम जो कुछ भी यूट्यूब चैनल के माध्यम से पढ़ रहे हैं, बार बार आप कहते हैं कि हमें इसके नोट्स वगैरह चाहिए, ऑनलाइन व्याख्या चाहिए, टेस्ट सीरीज चाहिए, तो अब हम सबको जो भी सामग्री हम पढ़ रहे हैं उसकी online test series, online test series की व्याख्यात्मक वीडियो, साथ ही पीडीएफ नोट्स, ई नोट्स और ई बुक, प्रिंटेड नोट्स, ये सारी सामग्री यदि आप चाहते हैं तो आप Sanskrit Saraswati app mobile play store पर जाकर डाउनलोड करें, इंस्टॉल करें और पढ़ें। विस्तार पूर्वक से जो सामग्री आप यहां पढ़ रहे हैं उसकी सारी की सारी प्रिंटेड ई बुक, ई नोट्स और ऑनलाइन टेस्ट सीरीज। आज का वीडियो हम देखते हैं। वीडियो के अंत में आप मुझे जरूर बताइएगा आज का वीडियो कैसा लगा। कमेंट्स बॉक्स में आप कमेंट्स करके जो लिखते हैं उससे मुझे और ऊर्जा मिलेगी और अब बेहतर हम आगे सीखते रहेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद। चलिए क्लास प्रारंभ करते हैं।
शुक्लां ब्रह्मविचारिसारि परिमाम् आद्यां जगद्व्यापिनीं वीणापुस्तकधारिणीम् अभयदां जाड्यान्धकारपहां हस्ते स्फाटिकमालिकां विदधतीं पद्मासने संस्थितां वंदे तां परमेश्वरीं भगवतीं बुद्धिप्रदां शारदां बुद्धिप्रदां शारदां।
चलिए साहब, इसके बाद में क प्रत्यय के बाद अपना एक और प्रत्यय है। मैंने बोला था क के बाद ट और ट के बाद ड। एक और बहुत प्यारा प्रत्यय है। प्रत्यय का नाम क्या है? ट प्रत्यय। छोटा सा है बड़ा, पर बोलते हैं ना छोटा बड़ा खोटा। तो परीक्षाओं के सवाल ही छोटे छोटे प्रत्यय आपको एक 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 सवाल देंगे, तब जाकर के आपके सारे सवाल बनेंगे। प्रत्यय का नाम क्या है? ट। पहले सामान्य जानकारी लेते हैं, उसके बाद में आगे बढ़ जाते हैं। कहा कि ट प्रत्यय में क्या है, तो ट प्रत्यय में यहां रहेगा ट, और ट में जब आप करेंगे तो शेष क्या रहता है वहां पर? अ। जैसे क में भी क्या शेष था आपका? अ। यहां पर भी क्या शेष है? अ। वहां पर आपके क में ककार की संज्ञा, इसलिए वो कित कहलाया। यहां पर आप किसकी संज्ञा करने वाले हैं? स्त्रीत्व की विवक्षा में कौन सा प्रत्यय हम करेंगे? ङीप प्रत्यय। कौन सा प्रत्यय हम करेंगे? ङीप प्रत्यय। सूत्र है हमारा टिड्ढाणय द्वय सच दग्नय मात्र तय पठक ठय कय क्वरपः। कौन से सूत्र से? टिड ढाणय द्वय सच दग्नय, टिड्ढाणय द्वय सज दग्नय। इस प्रकार से आगे एक सूत्र है स्त्रीत्व हम पढ़ेंगे। तो टकार की संज्ञा होने के कारण ये टित कहलाएगा। टित होने के कारण जब इसका स्त्रीलिंग रूप हम बनाएंगे तो वहां पर स्त्रीलिंग में कौन सा प्रत्यय हो जाएगा? नी प्रत्यय हो जाएगा। ये प्रत्यय आपका कर्ता के अर्थ में होता है, आगे हम चर्चा करेंगे।
कौन से अर्थ में होता है? कर्ता अर्थ में होता है। और सामान्य कर्ता अर्थ में होने वाला जो प्रत्यय है उसके रूप बताइए कितने लिंगों में चलते हैं? तीनों लिंगों में चलते हैं। इसके भी रूप हम चाहेंगे तो कितने लिंगों में चला सकेंगे? तीनों लिंगों में। चलिए इसको भी हम सीखते हैं कैसे रूप बनाएंगे भाई। अब मुझे बताइए प्रत्यय का नाम क्या है आपका? ट। ये आपका प्रत्यय कौन सा है? ट। ट में शेष क्या बचेगा? अ। और जब इसके रूप बनाओगे तो फिर आपको इस ऐसे ही तो तीनों लिंगों में रूप बनाने हैं ना। चलिए बनाते हैं। ये देखिए आपका रहेगा, जैसे मान लीजिए नाम क्या है उसका, यहाँ पुल्लिंग में अ रहेगा, स्त्रीलिंग में भी आपको क्या दिखाई देगा? शेष अ दिखाई देगा। और नपुंसक लिंग में भी आपको शेष क्या दिखाई देगा? अ दिखाई देगा। और जब आप इसके रूप तीनों लिंगों में चलाओगे, अकारांत है, अस्वर है, तो पुल्लिंग में तो राम की तरह बताइए क्या बन जाएगा? रामः। तो यहां बनेगा अ से अ है। जैसे क्री से मान लो करें हम कोई उपपद रहते तो करह। इसी प्रकार से अ के लिए मैंने अभी भी बोला आपको, स्त्रीलिंग बनाते समय वहां पर कौन सा प्रत्यय हो जाएगा? ङीप। ङीप प्रत्यय करोगे तो अ के साथ ई जुड़ेगा और आपको ऑटोमेटिक ही बताओ क्या हो जाएगा, वहां अ चला जाएगा, ई दिखाई देगा। कौन से प्रत्यय प्रत्यय करने पर होगा ये सब? ङीप प्रत्यय करने पर होगा। तो पुल्लिंग में अह दिखाई देगा, स्त्रीलिंग में ई दिखाई देगा, जैसे चरह चरी। और नपुंसक लिंग यदि बनाना होगा तो बताइए वहां तो सु को अम हो जाता है ना, इसलिए वहां अम सुनाई देगा। करह करी करम, चरह चरी चरम, इस प्रकार से हम पद बनाएंगे। आगे बढ़ते हैं थोड़ा। मैंने कहा जी इस प्रत्यय में बताओ कहीं भी शीत दिखाई दे रहा है क्या? इस प्रत्यय में ये तिंग प्रत्यय है क्या? जब वो तिंग भी नहीं होता, शीत भी नहीं होता, तो सार्वधातुक नहीं होता। सार्वधातुक नहीं होता तो उस प्रत्यय को हम क्या कहते हैं? आर्धधातुक कहते हैं। अब आर्धधातुक हो चाहे सार्वधातुक हो, क्या है ये? आर्धधातुक है। और आर्धधातुक प्रत्यय के प्रसंग में विशेष काम जो होता है उसका नाम क्या है? गुण कार्य। और ये गुण कार्य बताइए कितनी जगह पर होता है? दो जगहों पर होता है। बोला वो कौन कौन सी दो जगह है? मान लीजिए कि हम जो गुण कार्य करते हैं वो करते हैं एक वर्णों को, एक मतलब ई उ री री वर्णों को। वो उपधा में हो तो भी यहां गुण होगा और यदि अंत में है तो भी गुण होगा। चलिए मैं करता हूं इसको आगे। कहा कि एक तो कहां कहां गुण करेंगे हम? उपधा में। बोला किसको? तो एक को ही होता है, तो एक उपधा में हो, ऐसी कोई इगुपद धातु हो उसको भी गुण करते हैं। और यदि मान लीजिए कोई धातु एक अंत वाली हो, उस एक अंत वाली धातु को भी गुण होता है। सूत्र भले ही बदल जाए पर बात नहीं बदलेगी। एक उपधा वाली धातु को सूत्र कौन सा है? पुगंत लघुपदास्य च, यही है ना भाई, पुगंत लघुपदास्य च।
ये सूत्र आपका गुण कर देता है। और इगंत कोई धातु हो तो वहां सार्वधातु का अर्ध, पहले भी मैं आपको बोला था सार्वधातुक आर्ध धातु का यो हो सूत्र है आपका, वो आपका यहाँ गुण कार्य कर देगा। तो ए उरिलरी को यहाँ गुण हो जाता है, कहने का मतलब ये है। चलो तो दो विशेष काम हो गए। स्त्रीत्व की विवक्षा रखेंगे तो वहां स्त्रीलिंग में नी प्रत्यय होने के कारण दीर्घ ई दिखाई देगा, और यदि इसको हम आगे बढ़ाएंगे तो वहां पर यदि कोई धातु के अंत में री या और कोई ई उ दिखाई देगा तो उसको हम गुण कर लेंगे। उपधा में भी यदि हमको दिखाई देगा तो वहां पर भी हम गुण कार्य कर लेंगे। चलें बढ़ते हैं साहब। कौन कौन से सूत्रों के द्वारा ट प्रत्यय का विधान किया गया है? सबसे पहला सूत्र बहुत ही प्यारा है और एक परीक्षा का सवाल आपको देगा, मतलब देगा। नाम है उसका चरेष्टः। पढ़ो क्या नाम है इसका? चरेष्टः। सूत्र है हमारा चरेष्टः। चरेष्टः का यदि हम विग्रह करें तो हो जाता है वहां चरेर, या फिर आप लिख सकते हैं चरेश, ऐसा। और उसके बाद में क्या लिखा है? टाह। ये आपका इस प्रकार से पदच्छेद हो जाएगा। क्या कहता है ये सूत्र आपसे? देखो, चरे का मतलब चर धातु का इंगित किया गया है ना, तो धातु का नाम क्या है भाई? चर। ये लीजिए साहब, मैंने कहा चर धातु से कौन सा प्रत्यय हो जाए? टा प्रत्यय हो जाए। लेकिन कब हो? बोला जब कोई ना कोई उपपद विद्यमान हो आगे, तो आपको हमेशा कोई ना कोई क्या मिलेगा इसके आगे यहां उपपद। और वो उपपद कौन सा हो? कहा सप्तमी भक्ति वाला हो। कहा सप्तमी कौन से कारक में होती है? अधिकरण वाले में होती है। तो वो जो उपपद आपको मिलेगा वो आपका होना चाहिए, या तो यूं कहें कि अधिकरणवाचक हो, यानी अधिकरणवाची हो, या इसको हम दूसरे शब्दों में ये भी तो कह सकते हैं कि सप्तम्यंत उपपद हो। तो सप्तम्यंत उपपद या अधिकरणवाचक उपपद हो, यानी एक ऐसा आगे उपपद संज्ञा वाला शब्द हो, पद हो, जिसमें अधिकरण कारक या सप्तमी विभक्ति हो, उसके बाद चर धातु का प्रयोग हो, वहां पर आप कौन सा प्रत्यय कर लेंगे? ट। जगत प्रसिद्ध है कि ट प्रत्यय जब आप करेंगे तो बताओ उस ट में क्या बचेगा? ए। चर में जब अ करोगे तो पीछे स्थिति क्या दिखाई देगी? चारा। जब इसके रूप आप तीनों लिंगों में बनाओगे तो भी दिक्कत नहीं है, पुल्लिंग में बना सकते हैं, स्त्रीलिंग में बना सकते हैं और नपुंसक लिंग में भी बना सकते हैं। ये देखिए चर, उसमें जुड़ेगा आ, तो आपका शब्द क्या दिखाई देगा? चर। अब इस चर को आप बताओ पुल्लिंग में कहोगे तो कैसा हो जाएगा? चराह। जब आप स्त्रीलिंग में करोगे तो चर से नी प्रत्यय करोगे ना, तब आपकी बन गई, देखो राजस्थानी भाषा में बोलते हैं चरी, पर वो वाला चरी नहीं है। नपुंसक लिंग में हालांकि कहीं बना नहीं है, लेकिन हम सामान्य सीखना चाहें तो उसका रूप क्या दिखाई देगा? चरम। लेकिन आगे कोई सप्तम्यंत उपपद होना चाहिए। उदाहरणों में आ जाओ और ये परीक्षा में जो लिखने जा रहा हूं मिलेगा भैया। कुरु प्रदेशों में जो विचरण करता है, कुरुषु बहुवचन में लिखा है, चरति इति, कुरुषु चरति इति। अब यहाँ कुरुषु में बहुवचन लिखा है, कोई स्थान विशेष न करके कई सारे स्थानों का नाम होगा, इसलिए उसको कुरुषु कहा है। अब मुझे बताइए अगला जो उपपद दिया है वो कौन है? कुरुषु। कुरुषु में विभक्ति कौन सी है? सप्तमी। मिल गया क्या आपको? ये सप्तम्यंत आपको उपपद मिला कुरुषु। मूल जो है आपका वो क्या है इसमें? कुरु। चरती में आपकी धातु कौन सी है? चर। और बताइए सप्तम्यंत अधिकरण वाचक यदि उपपद पूर्व में हो तो चर धातु से आप यहाँ कौन सा प्रत्यय कर रहे हैं कर्तार्थ में? ट कर लिया। सुना है मैंने ट प्रत्यय में क्या शेष रहता है? अ। अब बोलने में जोड़ने में तो आपको दिक्कत ही नहीं है ना। ये देखिए कुरुचर या र इसमें जुड़ेगा अ। अब इसको आप जोड़ लीजिएगा तो आपका शब्द का निर्माण हो गया कुरुचर। क्या शब्द बन जाएगा? कुरुचर। अब इसी के रूप आप चाहो तो पुल्लिंग में कैसे बनेंगे? कुरुचराह। या इसको मैं सीधा लिख लूं, बात तो समझ में आई रही ना आपको। कुरुचराह। यदि इसका रूप हम स्त्रीलिंग में बनाना चाहेंगे तो बताओ क्या हो जाएगा? नी प्रत्यय जोड़ लीजिए, कुरुचरी। तो कुरुचराह कुरुचरी। और देखिए ग्रंथकार ने लिखा है मद्र कोई देश है, स्थान है, और चरती का मतलब ये चरना नहीं है, विचरण करना होता है, घूमना फिरना है। तो मद्रे चरति इति। अब जब आप बनाओगे तो उपपद क्या रखेंगे आगे? मद्र। मद्र के बाद धातु कौन सी ले रहे हैं हम? चर। प्रत्यय कौन सा कर रहे हैं हम? ट। ट में क्या शेष रहेगा? अ। आगे है मद्र, फिर हम करेंगे तो चर में बताइए क्या मिल जाएगा आपका मूल पद? मद्र चरा। क्योंकि ट में क्या बचता है भाई साहब? बोला ट में तो साहब अ बचता है, तो यहां भी अ बचेगा, यहां भी अ बचेगा, सब जगह अ ही बचेगा। अब इसी का आप चाहें तो बना लीजिए पुल्लिंग। बनाओ साहब इसका पुल्लिंग क्या बनेगा? पुल्लिंग में बनाओगे तो मद्र चराह, स्त्रीलिंग में बनाओगे तो मद्र चरी, मद्र चरी। अब नपुंसक लिंग में सामान्य व्यवहार कर्तार्थ में या नहीं लिया है, बनाना चाहोगे तो मद्र चरम। किसी किसी व्यक्ति की आदत हो जाती है, वो क्या करता है? रात में ही विचरण करता है। रात्रि का पर्याय क्या है? निशा। लो जी, निशा शब्द लता की तरह चलता है, लतायाम निशायाम चरते इति। बताइए उपपद क्या है यहां पर? सप्तम्यंत आपका निशा। धातु कौन सी है? चर। प्रत्यय करेंगे ट, बचेगा क्या? अ।
आगे बोलो साहब क्या हो जाएगा? ये देखिए आगे है हमारा निशा, धातु का नाम चर, अ मिला तो बन गया निशाचर। कई सारे लोग होंगे रात के बारह बारह दो दो बजे बैठे बैठे कुछ ना कुछ टुकर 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 खाते रहते हैं, निशाचर कहलाते हैं सबके सब। अब बताइए निशाचर में पुल्लिंग करोगे तो चर से चराह, और यदि मान लो स्त्रियां हो, लड़कियां भी कम नहीं हैं, डोलती रहती हैं, तो क्या कहलाएंगी? निशाचरी कहलाएंगी, <laughs> है ना। इसी प्रकार से रात्रौ चरति इति रात्रि चरह रात्रि चरी, इस प्रकार से कहलाएगी। जल में विचरण करने वाले हैं, क्या कहलाते हैं भाई साहब? जलचर। लीजिए जले चरति इति, जले चरति इति, उपपद क्या है हमका? जल, वही आपका चर, प्रत्यय करेंगे टा, टा में बचेगा अ। अब बताइए क्या हो जाएगा? जलचर। लो साहब बन गया जलचर। और जलचर से करोगे तो आपके दो, पुल्लिंग में तो क्या बनाओगे? जलचराह। क्या बनाओगे? जलचराह। और स्त्रीलिंग में क्या बनाओगे? जलचरी। क्या बन जाएगा? जलचरी। नभे चरती इति नभचरः नभचरी, स्थले चरति इति स्थलचरः स्थलचरी, है ना। वारिणी चल चलती इति वारी चरह वारी चरणी। कहीं पर भी आप लिख लीजिए नभे चरती इति नभचर नभचरी, इस प्रकार से सामान्य शब्द आपके बन जाते हैं। परीक्षा का बोले टारगेट कौन रहेगा, तो याद रखिएगा कुरु सुचरत इति कुरुचरः। यहां चर का मतलब भ्रमण करना अर्थ लिया गया है। आगे देखिएगा दूसरा जो आपका सूत्र इसके साथ दिया, कहा कि सप्तम्यंत अधिकरण वाचक उपपद आगे हो तो ही ट प्रत्यय होता हो, ऐसी बात नहीं है। चर धातु के साथ में एक और नियम है। क्या नियम कहा उन्होंने? कहा कि तीन शब्द यदि चर धातु से पहले हो, बोले वो कौन है? कहा एक शब्द है आपका भिक्षा, एक शब्द है आपका सेना, भिक्षा जानते हो भिक्षावृत्ति, सेना सेना, और एक आदाय। तो भिक्षा सेना दायेसु चा, चा करके इन्होंने इंगित कर दिया कि पूर्व के सूत्र के अर्थ के साथ इसके अर्थ को आपको पढ़ना है। ले लेते हैं साहब, पहले आपने इससे पहले क्या पढ़ा है? चरेष्टः पढ़ा है ना, तो चरेष्ट का ही मान लीजिए आगे का पार्ट पढ़ रहे हैं आप। कहा कि पहले तो आपने कहा था सप्तम्यंत कोई पद हो, अधिकरण वाचक कोई उपपद आगे हो, तब ट प्रत्यय चर धातु से होता है। अब की बार थोड़ा चेंज कर दिया है। अब की बार हमने कहा कि मान लीजिए भिक्षा शब्द पूर्व में हो, मान लीजिए सेना शब्द पूर्व में हो, और मान लीजिए कि आदाय, आदाय का मतलब लेकर के, मांग करके लेकर के, आदाय आंग उपसर्ग दा धातु से लेप आदाय, ये तीनों यदि उपपद पूर्व में हो तो जो आपकी धातु है जिसका नाम क्या है? चर। तो उस चर धातु से यहां पर भी आप क्या कर सकते हैं? ट प्रत्यय कर सकते हैं। यानी चर धातु से पहले भिक्षा, सेना और आदाय उपपद रहे तो वहां पर भी आप ट कर सकते हैं। अब अर्थ निकलेगा भिक्षा को जो लेकर के आचरण करता है, जीवन चलाता है, वो आपका क्या कहलाएगा? तो कितने शब्द दिए इसमें? तीन। सबसे पहला शब्द क्या दिया आपको? भिक्षा। अब भिक्षा को जो चरता है, भिक्षा का ही आचरण करता है, भिक्षायाम मत कर दीजिएगा अब, क्योंकि अब क्या है, जिसका आचरण करता है, करना चाहता है, वो आपका कर्म उपपद कहलाएगा। तो भिक्षाम चरति इति, भिक्षा को ही आचरण करता है ऐसा, भिक्षा को ही आचरण वृत्ति में रखता है ऐसा। कौन है उपपद? भिक्षा। वही धातु कौन सी है? चर। प्रत्यय कौन सा करेंगे? टा। ट में बचेगा ए। जोड़ो भाई साहब, वही आपके रूप बनाओगे तो दो दो रूप बन जाएंगे ना। जो लोग करते हैं, एक रूप आप क्या बना लेंगे यहां? भिक्षाचर, सीधा बना रहा हूं थोड़ा। यदि पुल्लिंग में बनाओगे तो भिक्षाचरः, और यदि महिला है तो फिर वो क्या बन कहलाएगी? भिक्षाचरी। भाई भिक्षाचर तो बना ही लेंगे, आप समझ गए होंगे आप थोड़ा, तो थोड़ा थोड़ा सहयोग मेरा करेंगे आप। ये देखिए, नपुंसकलिंग होता तो भिक्षाचरम ऐसा कुछ कर लेते। और देखिए इसी प्रकार से मान लीजिए दूसरा शब्द क्या दिया उसने? सेना। कुछ लोग सेना को ही अपना सब कुछ मानते हैं, वो सेना का ही आचरण करके, सेना को ही ज्वाइन करके अपने जीवन को चलाते हैं। तो सेनाम चरति इति, वही आपका पूर्व पद उपपद कौन है? सेना। धातु कौन सी है? चर। प्रत्यय करेंगे टा, ट में बचेगा ए। बताइए सेनाचर अ जोड़ोगे तो शब्द क्या बनेगा? सेनाचर। और सेनाचर से पुल्लिंग ले जाना चाहते हो, कोई व्यक्ति है वो सेना में भर्ती हो गया तो सेनाचर, और कोई वो व्यक्तिनी हो, महिला हो तो वो कहलाएगी सेनाचरी। ठीक है। और देखिए तीसरा शब्द क्या था? आदाय। आदाय, अब आदाय में तो विभक्ति वगैरह नहीं लगा सकते हैं ना आप, क्योंकि आदाय क्या है? लिप प्रत्ययांत है, और लिप प्रत्ययांत शब्द अव्यय होते हैं, अव्ययों के रूप चलते नहीं हैं, इसलिए आदाय चरति इति, जो ले लेकर के ही चरता है, विचरण करता है, इधर से लिया उधर से लिया, दो हजार दे दे, पांच हजार दे दे, ऐसा करके करोगे तो बताइए आपका पूर्व पद क्या है? आदाय। वही आपकी धातु कौन सी है? चर। प्रत्यय किया ट, ट में बचा अ। बोल लो साहब, आदाय आगे है, पीछे आपने चर किया, आदाय चर शब्द बना, पुल्लिंग में हो जाएगा आदाय चर, और स्त्रीलिंग यदि आप करते हैं तो वहां शब्द बनेगा आपका आदाय चरी। तीन ही का नाम लिया तो भिक्षाम चरतीति भिक्षाचर भिक्षाचरी भिक्षाचरम, सेनाम चरतीति सेनाचर सेनाचरी सेनाचरम, आदाय चरतीति आदाय चर आदाय चरी। इसमें भिक्षा चरती वाला जो उदाहरण है वो कई बार आपको परीक्षाओं में टारगेट कर लेता है। अब आगे बढ़ते हैं साहब, इसी तरह तीसरा और देखते हैं, इसमें एक नियम है। नियम को देखिए साहब, कहते हैं कि चर धातु से ही बार बार कर रहे हैं आप। चर के लिए आपने सप्तम्यंत उपपद रख करके तो भी आपने कुरुचर आदि बनाया। कहा कि यदि अधिकरणवाचक उपपद ना रहे तो और कौन हो? भिक्षा, सेना और आदाय तीन शब्द हो तो भी चर धातु से ट कर लो। कहा चर धातु से ही ट नहीं होता है, बोला क्री धातु से भी चर होता, ट प्रत्यय होता है, लेकिन कंडीशन है। उसके लिए सूत्र लिखा है कि क्रयों तीन अर्थों में, हेतु, ताच्छिल्य, ताच्छिल्य, आनुलोम्येषु च, आनुलोम्येषु। इससे पहले वाले सूत्र में च लगाया ना मैंने, ठीक है, आगे बढ़ते हैं हम। क्रयो हेतु ताच्छिल्यानुलोम्येषु, लीजिए साहब, इन तीन अर्थों में को लेकर के आपके ग्रंथकार ने आपको सूत्र पढ़ाया। क्या पढ़ाया, पढ़े एक बार। क्रयो हेतु ताच्छिल्यानुलोम्येषु, बोला साहब धातु का नाम क्या हो? क्री धातु हो। और क्री धातु से आगे बोला उपपद होना चाहिए, और वो उपपद आपका कर्म ही होना चाहिए। तो कहते हैं कि कर्म उपपद रहने पर क्री धातु से कौन सा प्रत्यय कर दें हम? बोला क्री धातु से भी ट प्रत्यय होता है, लेकिन बशर्ते अर्थ बोला कौन कौन से होने चाहिए, तो उन अर्थों के लिए यहां पर तीन अर्थ दिए हैं भाई साहब आपको। कहा कितने अर्थों में? कहा कि जब अर्थ निकले कोई हेतु अर्थ निकले, कहा कि दूसरा अर्थ ताच्छिल्य अर्थ निकले। कौन सा अर्थ निकले? ताच्छिल्य। और तीसरा एक और नया अर्थ आपने सुना है, आनुलोम्य अर्थ निकले। ये तीन अर्थ यदि हो तो इन तीनों अर्थों के प्रयोग में आप क्या करोगे, यहां पर क्री धातु से भी बोला टा प्रत्यय कर लो। बोला ऐसा कैसे, सुनो तो क्री धातु होगा, टा प्रत्यय करेंगे, कब करेंगे? जो पहली बात तो पहली कंडीशन तो कर्म पद होना चाहिए वहां कोई ना कोई, ठीक है, ले आएंगे साहब कर्म पद। कर्म का मतलब तो समझ गए होंगे आप, ऐसा कोई पद मिलेगा जिसमें कौन सी विभक्ति होगी, द्वितीय विभक्ति होगी, तो वो द्वितीयांत कोई आपका उपपद होगा। फिर क्री धातु से हम ट करेंगे, लेकिन कारण है अर्थ भी क्या होना चाहिए, बोले हेतु अर्थ। बोला हेतु का मतलब यानी वो जो पद आपका बनेगा वो कोई ना कोई किसी न किसी का क्या हो, कारणभूत होना चाहिए। ताच्छिल्य का मतलब वो किसी न किसी का स्वभाव रूप होना चाहिए, या किसी न किसी का अनुलोम्य का मतलब अनुकूलता या वश में करना, अनुकूल अर्थ भी हो सकता है, या दूसरा इसका कहें कि वश में करना अर्थ, ऐसा अर्थ होना चाहिए वश में करना या अनुकूलता, अपने अनुकूल कर लेना, वश में कर लेना, अपना बना लेना, एक ही बात है। तो कहा कि कारण अर्थ हो, स्वभाव अर्थ हो और अनुलोम्य यानी वश में करना अर्थ हो, तब आप क्री धातु से ट प्रत्यय कर्म पद रहते कर सकते हैं। अब मैं इसको थोड़ा सीधा कर दूं। अब सीधी सी बात है, ट में अ बचेगा, आगे क्री है, मैं आपको बोला था ये आर्धातुक प्रत्यय है, और आर्धातुक प्रत्यय पर में रहने पर धातु के अंत में इक को गुण कार्य हो जाता है। री को अर गुण करोगे तो बताइए, पूरा ही लिख देता हूं, सोच रहे होंगे सर हम तो पहले भी पता नहीं कब पढ़े थे, भूल भाल गए। यही स्थिति रहेगी ना भाई, करोगे तो क्री धातु सही ना, तो वो रूप में पहले ही बना देता हूं आपका। कैसे, क में री है, क्री है और आगे अ है, री को गुण करो तो क्या हो जाएगा, क और अर और आगे अह। चलो मिलाओ, क में अर मिलाओ तो शब्द क्या हो जाएगा, कर। ये आपकी क्री धातु में से गुण करके हम कर बना लेंगे, उसमें अ मिलेगा तो वापस पूरा शब्द क्या हो जाएगा आपका, कर। अब इस कर से पुल्लिंग में कराह, स्त्रीलिंग में करी और नपुंसकलिंग में करम हो जाएगा। लो आगे बढ़ते हैं थोड़ा, कैसे कर लेते हैं प्रक्रिया में थोड़ी वापस ही समझा देता हूं आपको। ये देखिए क्री धातु रहेगी तभी तो आप ट प्रत्यय से करोगे ना। दूसरी स्थिति में आपको क्या दिखाई देगा, क्री, फिर आपको अ दिखाई देगा। तीसरी स्थिति में री को गुण करोगे तब आपको कर अ दिखाई देगा। चौथी स्थिति में आपके पास में शब्द आपका पीछे का भाग कर हो जाएगा और इसी कर को आप तीनों लिंगों में ले जाना चाहोगे तब कभी कभी तो आपको दिखेगा कराह। क्या दिखेगा, कराह। स्त्रीलिंग करोगे तो करी, नपुंसकलिंग करोगे तो करम। हालांकि केवल क्री धातु का रूप तो बन नहीं सकता ना भाई, क्यों नहीं बन सकता, क्योंकि शर्त है हमारी, हमने तो पहले ही कह दिया कि हमारे पास यहां कोई ना कोई कर्म उपपद होना चाहिए, मतलब द्वितीया विभक्ति का कोई ना कोई रूप हमारे यहां होना चाहिए। चलो उदाहरणों से समझते हैं। तीन दिए हैं आपको, हेतु यानी वो कारण हो सकता है, ताच्छिल्य यानी वो स्वभाव हो सकता है, और तीसरा दिया है कि वो अनुकूल अर्थ भी हो सकता है। सबसे पहले बात करते हैं हम हेतु अर्थ की। कौन सा अर्थ लेते हैं, हेतु अर्थ। हेतु का मतलब कारण। अच्छा, एक ही उदाहरण दो तीन अर्थों में भी जा सकता है, कोई बुरी बात नहीं है। ले लो साहब, जैसे ग्रंथकार ने लिखा है यशः करोति इति। क्या लिखा है, यशः करोति इति। अब यश में प्रथमा मत समझ लीजिए भाई साहब, ये प्रथमांत उपपद नहीं है। यश शब्द के जब रूप चलाओगे तो वहां रूप चलता है यशः यशसी यशांसी। द्वितीया में फिर करोगे तो यशः यशसी यशांसी, तो ये द्वितीयांत कर्म उपपद है आपका, ध्यान रहे। मूल शब्द आप रखोगे, बताइए क्या रहेगा यहां पर मूल शब्द, यशस। धातु कौन सी है, क्री। कर्म उपपद, द्वितीयांत उपपद आगे था। क्री धातु से हम करने वाले हैं, बताओ कौन सा प्रत्यय, टा। और ट में क्या बचता है, ए। हो गया। मैं बोला था आपको कि धातु को इस प्रकार से कार्य करेंगे तो आगे आपका वही रहेगा वापस यशस।
है ना। और मुझे बताइए, यहां सीधा लिख दो, कोई दिक्कत नहीं है। क्री के स्थान पर गुण करोगे तो क्या बन जाएगा? यशस्कर। और ये देखिए क्री कर अ कर, और आपका जो समस्त पद बनके तैयार हो जाएगा उसका नाम क्या है? यशस्कर। अब इसके रूप बताओ कितने लिंगों में चला सकते हैं? कोई भी यशस्कर हो सकता है, कारणभूत आपका वो कोई भी हो सकता है। यश करने वाला जो है, बोला किसका यश कारक होगा? बोले कारण रूप में कैसे प्रयोग करेंगे? अब जो यश करता है वो उसका कारण क्या है? कोई भी हो सकता है। ये देखिए यशस्कर से मैं ले लेता हूं तीनों रूपों में। पुल्लिंग रूप बनाऊंगा तो मैं लिखूंगा यशस्करः पुत्राः। मान लीजिए कोई पुत्र है आपका, वो यश का कारण है, तो उसके लिए लिखेंगे कारणभूत यशस्कर, यश को करने का कारण। मान लीजिए आपकी पुत्री यश का कारण है, लेकिन शास्त्रों में लिखा है यशस्करी विद्या, है ना, तो यहां पर विद्या के लिए आया तो ये क्या है? यशस्करी यश का कारण है। इसी प्रकार से यशस्करम शास्त्रम, कर से क्या बना लोगे? करम। बोला कौन? का शास्त्र। तो यश का कारण क्या है? शास्त्र के लिए आया है। जैसा विशेष्य वैसा विशेषण है, इसलिए किसी भी रूप में आप इसको प्रयुक्त करोगे, चाहे वो पुल्लिंग रूप में आप करें, चाहे स्त्रीलिंग में आप करें, चाहे नपुंसक में, तीनों लिंगों में हो जाता है, क्योंकि कर्ता के अर्थ में ये प्रत्यय हो जाता है। सब जगह कर्ता, यहाँ तीनों अर्थ लिए पर आपने, ठीक है। तो हेतु आपका पुल्लिंग है इसलिए यशस्कर, हेतु आपका स्त्रीलिंग है इसलिए यशस्करी, यानी इन शब्दों का अर्थ कारण अर्थ में जा रहा है कि यश का कारण यशस्कर कहलाता है। कौन है? जैसे पुत्र है, कोई भी हो सकता है, ग्रंथ भी हो सकता है। यशस्करी यश का कारण है इसका अर्थ, यशस्करम यश का कारण है इसका अर्थ, वो कारण रूप मैंने सामने लिखे हैं। और देखिए इसी प्रकार से आगे बढ़ते हैं हम। इसी तरह से आगे देखो, यहां तो हमने पढ़ा कि यश का कारण कोई भी हो सकता है ना, कोई भी मतलब कोई भी हो सकता है। इसी प्रकार से मान लीजिए लिखा है कि साहब दुखम करोति इति या शोकम करोति इति, विग्रह क्या लिखेंगे हम? शोकम करोति इति। कोई ऐसी चीज है, कारण है कोई शोक उत्पन्न करने का, क्या लिखेंगे वहां पर हम? शोकम करोति इति। बताइए मिल गया आपको आगे उपपद? कर्म उपपद के बाद में रहने पर यहां हम लिखेंगे शोक। धातु कौन सी आपकी? क्री। कारण अर्थ में पढ़ रहे हैं हम पहले। चलिए साहब कौन सा प्रत्यय करेंगे? टा। ट में क्या बचता है? ए। आप शब्द बनाएंगे तो शब्द क्या बन जाएगा आपका? ये लीजिए साहब एक शब्द आपका बना है यहां शोक। क्री का वही गुण करेंगे, क्री कर, कर में अ मिलेगा तो शब्द आपका क्या बन जाएगा? शोक कर। ये तो आपका मूल पद बना है। इसी मूल पद को यदि हम आगे ले जाएं, वही पुल्लिंग, स्त्रीलिंग और नपुंसक लिंग यदि हम बनाएं तो कैसे पद बनेंगे आपके? पुल्लिंग में हम करेंगे तो शोक कराह, क्या बनेगा? शोक कराह। अब वो शोक कर कोई भी हो सकता है भाई साहब। जैसे मान लीजिए किसी पुत्री के कारण या पुत्र के कारण आपको कोई परेशानी पैदा हुई तो हम लिखेंगे शोक कराह पुत्राह। इसी प्रकार से मान लीजिए कोई शोक करी है, कोई दुख का कारण कोई स्त्री विशेष स्त्रीलिंग है तो हम लिखेंगे वहां पर शोक करी पुत्री। अब नपुंसकलिंग पदार्थ भी तो कोई दुख का कारण हो सकता है ना। ये देखिए शोक करम, बोला शोक कर क्या है? कोई राज्य है, कोई सामान्य राज्य भी तो दुख का कारण हो सकता है ना, इस तरह से। और देखो इसी प्रकार से कुलम करोति इति, अगला उदाहरण है कुलम करोति, कोई कुल का भी तो कारण हो सकता है ना, कुलम करोति इति। अब कैसे बनाएंगे? आपका वही कर्म पद है आगे कुल, उसके बाद में आपकी धातु कौन सी है? क्री, प्रत्यय हम कौन सा करने वाले हैं? ट, ट में बसता है अ, वही क्री का ट प्रत्यय करने पर रूप क्या बनेगा? करह। आगे क्या है? कुल, पीछे हमने बना लिया कर। अब ये तो आपका बन गया मूल पद, है ना, इस तरह से। अब बोला कौन हो सकता है, तो कोई भी हो सकता है। कुलम करोति इति तो कुल का कारण है, किसी भी रूप में हो सकता है। तो पुल्लिंग बनाओगे तो कुल कराह, क्या हो जाएगा? कुल कराह। स्त्रीलिंग बनाओगे तो कुलकरी, और यदि मान लीजिए नपुंसकलिंग बनाए तो कुलकरम। ग्रंथकार ने नपुंसकलिंग के लिखा, जैसे कुल कराह मान लीजिए पिता है, उसी प्रकार कुलकरी मान लीजिए जैसे माता है, और कुल को करने वाला जैसे धन से चलता है आगे, तो हम क्या लिख सकते हैं? धनम, ऐसा करके भी आप पढ़ सकते हैं। तो ये सब कारण अर्थ में दिया है। पुष्टिम करोति इति, पुष्टिकर बनेगा, पुष्टिकराह, कुछ भी ले लीजिए। पुल्लिंग सामान्य आपका कोई सूप होता है, आजकल ठंड में पीते हैं ना, इसी प्रकार से क्या बनेगा? पुष्टिकरी, यवागु सत्तू पिया आपने, और इसी प्रकार से पुष्टिकरम दुग्धम, दूध पिया आपने। और देखो बलम करोति इति बलकराह, बलकरी बलकरम। दूसरा जो अर्थ आपने लिया है वो क्या लिया आपने? ताच्छिल्य अर्थ लिया है। तो नंबर दो, ताच्छिल्य अर्थ में भी बताइए आप क्री धातु से। ताच्छिल्य का मतलब क्या बताया मैंने आपको? स्वभाव। तो जो स्वभाव अर्थ है उसमें भी आप यहां पर बताइए कौन सा लेंगे? क्री धातु से टा प्रत्यय। कैसे? ये देखिए साहब, मान लीजिए किसी का स्वभाव है श्राद्ध करना, स्वभाव है, ताच्छिल्य है, लिखते हैं श्राद्धम करोति, श्राद्धम करोति तच्छीलः, श्राद्ध करता है ऐसा उसका स्वभाव है, तच्छीलः।
ऐसा विग्रह आपने किया। बताइए वही कर्म पद है ना, श्राद्ध में द्वितीय है ना, ले लूं वापस, क्या हो जाएगा? उपपद आपका है यहां श्राद्ध, धातु वही है आपकी सेम टू सेम क्री, वही हम प्रत्यय करने वाले हैं यहां पर ताच्छिल्य अर्थ में कौन सा वाला? टा। ट में बसता क्या है? आ। ये तो समझ ही गए होंगे ना आप तो। लीजिए साहब, मूल पर जब आप बनाओगे तो यहां आपका रहेगा श्राद्ध, उसके बाद में आपका पद बनेगा आगे क्री से करा। अब इसके रूप तीनों लिंगों में जाएंगे, श्राद्ध कराह, श्राद्ध करी, श्राद्ध करम। कैसे बनाएंगे हम? श्राद्ध कराह, कोई भी हो सकता है जिसका श्राद्ध करना स्वभाव है, पुरुष महिला हो तो श्राद्ध करी। और मान लीजिए कोई नपुंसकलिंग पदार्थ हम बना रहे हैं, तब वहां आपका शब्द क्या बन जाएगा? श्राद्ध करम। हो गया तीनों लिंगों में। और देखिए, मान लीजिए दया करना किसी का स्वभाव है, क्या करना? दया करना। लीजिए साहब, दयाम करोति तच्छीलः, दयाम करोति तच्छीलः। बताइए कर्म पद कौन सा लिया आपने? दया। फिर आपके पास में धातु कौन सी है? क्री। और ताच्छिल्य स्वभाव अर्थ में भी आप क्री धातु से कौन सा प्रत्यय करेंगे? टा। टा में क्या बचेगा आपके पास में? अ। बोलो शब्द क्या बन जाएगा मूल रूप से आपका? दया। क्री में आप करोगे तो क्या बन जाएगा? कर। और उसी के रूप तीनों लिंगों में आप कर लीजिए, ये हो गया दया कराह, ये हो गया दया करी। और नपुंसक लिंग हो सामान्य तो वो क्या हो जाएगा? दया करम। जैसे पुरुष है तो दया करह पुरुषः, दया करी और दया करम हो रहा है। और देखो इसी प्रकार से हम आगे बढ़ते हैं, जैसे तीसरा अर्थ लेते हैं। क्या लिखा है तीसरे अर्थ में? आनुलोम्य अर्थ में, यानी अपने अनुकूल करने के अर्थ में। आनुलोम्य का मतलब होता है अनुकूल करना, अर्थात वश में कर लेना, अपने अनुसार सेट कर लेना। अनुकूलता के अर्थ में हम करते हैं। जैसे कोई, अब यशा करोति वाला भी हो सकता है, कोई यश से अपने अनुकूल करता है तो इस उदाहरण को आप हेतु में भी लिख सकते हैं और इस उदाहरण को आप अनुकूलता में भी लिख सकते हैं। ग्रंथकार ने जैसे समझाया है, वचनम करोति इति, यानी कोई बातों से ही अपने अनुकूल कर लेता है, मीठी मीठी बातें करके बावला बना लेता है, पागल बना लेता है। अब बताइए आपने वही कर्म संज्ञक देखो द्वितीयांत पद वचनम लिया है ना, उसके बाद में हम करेंगे यहाँ वही उपपद वचन, धातु है क्री, प्रत्यय हम करने वाले हैं टा, टा में क्या बचेगा? अ। तो आपका जो मूल शब्द है वो क्या बन जाएगा? वचन, क्री, कर, अ, शब्द बना वचन करा है। इसी के हम बनाएंगे पुल्लिंग में, क्या हो जाएगा? वचन कराह, स्त्रीलिंग में बनाएंगे तो वचन करी, कोई भी स्त्री भी हो सकती है, वो भी मीठी मीठी बातें रात के ग्यारह बारह बजे फोन पर करे जियो फोन से, वो भी तो आपको वचन कर कर सकती है ना भाई बावला। ये लीजिए साहब, तीसरा क्या है आपका? वचन करम, पुल्लिंग, स्त्रीलिंग और नपुंसकलिंग। तो कहने का मतलब है कि सामान्य जब भी हम ये प्रत्यय करेंगे, इनके रूप हम क्री से करह करी करम, चरह चरी चरम, इस प्रकार से करते हैं। अब आगे बढ़े साहब, क्या पढ़ा आपने? ट प्रत्यय के लिए आपने दो धातुएं विशेष पढ़े, एक चर धातु से भी ट प्रत्यय होता है और एक क धातु से भी आपका क्री धातु से भी ट प्रत्यय होता है, लेकिन अलग अलग अर्थों के हिसाब से होता है। सबसे पहले मैं लिखता हूं प्रत्यय का नाम क्या था? ट। कौन सा प्रत्यय है? ट। सामान्य अर्थ आपने क्या पढ़ा इसका, कौन से अर्थ में होता है? बोला कर्ता के अर्थ में होता है सामान्य। तो कौन से अर्थ में होता है? कर्ता अर्थ में ही पढ़ा है आपने। कौन कौन सी परिस्थितियों में पढ़ा है? सबसे पहले आपने ये देखा है कि एक परिस्थिति थी जिसमें आपने पढ़ा है चरेष्टाह। चरेष्टाह बोला साहब क्या पढ़े थे चरेष्टा में? अजय लिखा था वहां पर अधिकरण वाचक कोई पद हो, यानी जिसमें सप्तमी विभक्ति हो, ऐसा उपपद पूर्व में हो, और वहां चर धातु से हम क्या कर लेते हैं? टा प्रत्यय कर लेते हैं। और कहा कि इसका उदाहरण भी बड़ा प्यारा था, बार बार जोड़ दे के मैं कह रहा था ये परीक्षा में आएगा, ये परीक्षा में आ ही गया समझो। बताओ क्या बनाया मैंने आपको? कुरुचर है कुरुचरी कुरुचरम बनाया ना आपने। स्थले चर स्थल चर स्थल चरी, है ना, मद्रे चर मद्रे चरी, नवचर नवचरी, जलचर जलचरी, और देखो खेचर खेचरी, ऐसे भी ख मतलब आकाश होता है भाई। और देखिए नंबर दो, नंबर दो में हमने अध्ययन किसका किया? कहा कि चर तो मिलेगा लेकिन तीन शब्दों के पहले मिलेगा। तीन शब्द पहले मिलेंगे भिक्षा, फिर एक शब्द मिला आपको सेना, और एक शब्द मिला आपको आदाय। कहा इनमें भी च का मतलब हो जाए कौन सा प्रत्यय? टा प्रत्यय हो जाए। क्या कह रहे थे? तीनों पद उपपद में हो, भिक्षा आदि मान लो उपपद में रहते हो तो भिक्षा डॉट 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 डॉट, तब भी चर धातु से च का मतलब ट प्रत्यय हो जाए। याद कीजिए इसका प्रमुख जो उदाहरण था आपका, वो हम पढ़ रहे थे भिक्षाम चरति इति भिक्षाचरः, सेनाम चरति इति सेनाचरः, और आदाय चरति इति आदाय चर, ले लेके काम चला रहा हो। तीसरा जो आपने सूत्र पढ़ा है अभी अभी, वो तीसरा सूत्र बताइए कौन सा था? ये आपको कह रहा था, देखिए भाई साहब अब आप इससे तो खूब प्रत्यय कर लिए, अब की बार क्रय से भी कर लीजिए ना। क्रयो हेतु ताच्छिल्य, क्रयो हेतु ताच्छिल्य, और एक अर्थ क्या लिया तीसरा? आनुलोम्येषु।
क्या अर्थ लिया? आनुलोम्येषु। बोला इन सभी अर्थों में भी बताओ कौन सी धातु से? हमने कहा जी क्री धातु से, ये लो क्री धातु है, लेकिन कहा कर्म उपपद होना चाहिए, तो कर्म उपपद हो, नीचे ले लेता हूं, कर्म उपपद हो, ऐसे पढ़े होना, यानी आगे उपपद संज्ञा वाला कौन हो? कर्म द्वितीयांत पद हो, फिर धातु का नाम क्या हो? क्री हो, तब जाकर के हम कौन सा प्रत्यय करेंगे? टा। लेकिन कंडीशंस यहां पर भी कम नहीं थी, कह रहा था तीन अर्थ होने चाहिए, एक अर्थ या तो कोई कारण अर्थ दिया हो, या फिर ताच्छिल्य स्वभाव अर्थ दिया हो, या फिर आपको कोई आनुलोम्य अर्थ यानी अनुकूल करने का अर्थ दिया हो, है ना। जैसे आपने उदाहरण क्या पढ़े, जैसे यश का कोई कारण है तो वो क्या कहलाएगा? यशः कर कहलाएगा ना। इसी प्रकार से यशस्कर ग्रंथ, यशस्करी विद्या, यशस्करी विद्या बहुत आता है परीक्षा में, ध्यान रखना भी। ताच्छिल्य में मान लीजिए स्वभाव श्राद्धम करोति श्राद्ध करा है ना, और मैंने कहा कि अनुलोम में जैसे वचनम करोति थी वचन करा, तो यहां हो जाएगा श्राद्धम करोति तत्शील इति श्राद्ध करा, और यहां बोला कि बातों से ही कोई अनुकूल बना ले तो वो वचन कर, वचन करी। ऐसे तीन प्रसंगों में आपने इसको पढ़ा है, तीनों ही प्रसंगों में विशेष रूप से आपने ट प्रत्यय दो ही धातुओं से लगाया है। एक धातु का नाम मैं कहूं सीधी भाषा में तब तो यहां तो आपने एक धातु पढ़ी, इसका नाम क्या था? चर, और एक आपने यहां पढ़ी जिसका नाम है क्री धातु। बस इन दो ही धातुओं से ट प्रत्यय का प्रसंग आता है। इसके अलावा बताओ कहीं आपने सीखा है, पढ़ा है तो हो गया भाई। तो चरेष्टः कुरुचरः भिक्षा सेनादाय सुच भिक्षाचर सेनाचर आदाय चर क्रय हेतु ताचिल्यानुलोम्येषु हेतु यशस्कर ताचिल्य श्राद्ध कर अनुलोम्य वचन कर, इस प्रकार से आपका ट प्रत्यय पूरा हो जाता है।
तो दोस्तों ये थी आज की क्लास, एक नए अंदाज में, एक नए विषय वस्तु के साथ, एक नए तरीके के साथ। आशा करता हूँ आज का वीडियो आपको बहुत अच्छा लगा होगा। आज की क्लास आपकी प्रतियोगी परीक्षा के लिए बहुत लाभदायक रहेगी। दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा, वास्तविक आपका अनुभव कैसा रहा, ये कमेंट्स बॉक्स में आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएंगे। आपके कमेंट्स को पढ़ करके मैं जवाब दूंगा और भी हम बहुत सारी अच्छी अच्छी चीजें पढ़ते रहेंगे, सीखते रहेंगे। आपके कमेंट्स से मुझे जो ऊर्जा मिलती है, यकीन मानिएगा आने वाली क्लासें और भी जोरदार होंगी, आपके लिए जो वास्तव में फायदेमंद रहेंगी। REET और CTET या कोई भी सीट परीक्षा होगी उसमें हम बहुत अच्छा प्राप्त करेंगे। बने रहिएगा चैनल के साथ। जयतु संस्कृतम, जयतु भारतम।